अस्सलामुअलैकुम, welcome back to the new video. तो मैं अगेन आ गई हूँ एक मज़ेदार सी और इजी रेसिपी लेकर। तो आज हम बना रहे हैं mixdal. तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमें चाहिए एक कप मसूर की दाल, एक कप मूंग दाल, एक कप चने की दाल और एक कप उड़द की दाल। इसके बाद हमने ये देखें ये सारी दालें भिगो कर रख दी हैं। इसके बाद हमने एक टमाटर, एक प्याज, हाफ टी स्पून हल्दी, वन टीस्पून सॉल्ट, वन टीस्पून धनिया powder, one teaspoon red chilli powder. अब हम एक पॉट ले लेंगे जिसमें थ्री टेबल स्पून जितना ऑयल ऐड करेंगे और इसमें अनियंस ऐड कर देंगे। अब इसको हल्का सा सौटे करेंगे। और फिर इसमें वन टीस्पून जितना जिंजर गार्लिक पेस्ट ऐड करेंगे। थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे ताकि ये चिपके नहीं और इसमें इस पॉइंट पर हम टमाटर ऐड करेंगे। अब हम इसमें सारे स्पाइसेस ऐड कर देंगे और थोड़ा सा पानी डालकर इसको अच्छी तरीके से भून लेंगे। अब हम इसको पाँच मिनट तक कवर कर लेंगे ताकि टमाटर गल जाए। ये देखिए टमाटर अच्छी तरीके से गल चुके हैं। अब हम इसमें सारी दालें ऐड कर देंगे। और इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। और अब हम इसमें दो ग्लास पानी ऐड करेंगे। और इसको कवर कर देंगे तीस मिनट तक ताकि सारी दालें गल जाएं। ये देखें तीस मिनट बाद ये सारी दालें गल चुकी है। अब हम इसको अच्छी तरीके से भून लेंगे। इस तरीके से हमें इसको भून लेना है। अब हम इसमें पाँच से छः कटी हुई हरी मिर्चें यूज़ करेंगे और एक गिलास पानी डालेंगे।
और वन टीस्पून इसमें हम गरम मसाला ऐड करेंगे और इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। और अब हम इसमें हरा धनिया डाल देंगे थोड़ा सा और इसको कवर कर देंगे पाँच दस मिनट के लिए। ये देखिए, ये रेडी हो चुकी है। अब हम इसका बघार रेडी करते हैं। तो यहाँ पर हमने एक प्याज ले लिया है, हाफ कप ऑयल और चार बड़ी हरी मिर्चें। ये प्याज का कलर चेंज होने तक हम इसको पकाएंगे। देखें, ये कलर चेंज अच्छी तरीके से हो चुका है। अब हम इसको दाल में ऐड कर देंगे। इसमें हम अदरक भी ऐड कर सकते हैं। और ये देखें, अब हम इसको कवर कर और ये देखिए, यहाँ हमारी दाल रेडी हो चुकी है। और उम्मीद करती हूँ कि आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, फ्रेंड्स में शेयर करें, कमेंट करके बताएं और हमारे चैनल को ऐसी ही मज़ेदार रेसिपीज़ के लिए सब्सक्राइब कर लें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।